तेरा जन्वरी दो जार तेस विश्वास की घोशना मैं घोशना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलोकिक हूँ मैं घोशना करता हूँ कि मैं विकास के नए सत्रों में चल रहा हूँ मैं स्थिर नहीं रहता और ना ही पुराने चीजों को पकड़ के रखता हूँ मैं या जानने के लिए खुला हूँ कि ईश्वर के पास मेरे लिए बहतर योजनाय है आउसर के नए दर्वाजे, नए रिष्टे और अनुग्रह के नए स्थर यहां और अब ईश्व के नाम पर है यह मेरी घोशना है दिव्य स्वास्त की स्विकारोक्ती मेरा शरीर ईश्वर का घर है पवित्राद्मा की शक्ती मेरे अस्तित्व के हर तंतू और मेरे रक्त की हर कोशिका में है परमीश्वर की उपस्तिती में आनंद की परिपूर्णता है कोई बिमारी मेरे शरीर में नहीं रह सकती क्योंगि मैं इश्वर को वहन करता हूँ अलिलुया मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा ईशु के नाम में मैं मजबूत हो, मैं स्वस्थ हो, मैं धन्य हो, मैं धनी हो मैं शक्तिशाली हो, मैं अभिशिक्त हो, मैं स्वतंत्र हो, मैं ईश्वर का प्रिय हो मैं ईश्वर और मानव जाती का कृपापात्र हो मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ ना कि जो मैं देखता हूँ मैं एक अनमोल बीज हूँ मैं अपने ईश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ मैं अपने प्रभु के दरवार में ताड के पेड की तरह फलता फूलता हूँ मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फल उत्पन करता हूँ, मैं प्रभु में रस और हरे रंग से भराऊ आ हूँ और बुढ़ापे में भी मैं ताज़ा और फलता फूलता रहूंगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वो ईशु के नाम में सम्रद होता है चीजे हमेशा मेरे लिए ईशु के नाम में काम कर रही है मैं मसी ईशु में हर आध्यात्मिक आशिरवात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है, मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौत एक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देती है और मेरा शरीर पालन करता है इशु के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनोभाव से बात करता हूँ परिपूर्ण बनो मसी के मनोभाव की तरह और मैं तुम्हें परमेश्वर के बचन से संड्रेकित होने की आग्या देता हूँ मैं अपने स्न्यायू और नसो से जीवन बोलता हूँ मैं अपनी मास पेशियो और स्न्यायू बंदन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफडू और उतकों से सामानी वेंटिलेशन और परव्यूशन अनुपात बनाये रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपनी किड्नी लिवर और अगनाशय को पूर्णता बोलता हूँ मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड्डियां, जोड और काटिलेज संड्रेखे मशबूत और द्रिड है मेरे पूरे उपरी और निचले अंग उतकरिष्ट रूप से कारी करते है मेरी आंखे स्पष्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं भैतरीन मेरी तवचा एक नवजात शिशू और ईश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों के रोम कस गए है मैं अपने बालों को स्थिर रहनी की आग्या देता हूँ और जहां व्रिद्धी की आवशक्ता होती है मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूँ मेरे दान्त, मसूडे, जबडे की हडियां और तंत्रिका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ, मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हॉर्मोन और निरोकेमिकल ट्रांस्मिटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जस्मे है और अपने कारियों को सामानी रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी खादी पधार्दों को पचाने आउशोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम है और चया पचाय अपिश्ष्ट उत्पाद नियमित रूप से उत्चरजित होते है मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शितिलता, गपशप, आलस्य, अधिक नींद, सुस्ती और बाध्यकारी खरीदारी में सभी प्रकार के व्यसनों, द्वीध हातो मान को कैदी करता हूँ और मसीग की आग्यकारिता में लेता हूँ, जैसा इश्व, वैसा ही मैं इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है, वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है, इसले खादी बतारतों, धूल, जानवरों, आधी अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझ पर इन सारी चीजों का अधिकार दिया है मेरा ब्रजनन तंत्र परियाप्त मात्रा में और अच्छी गति शीलता वाले शुक्रणवों का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा ब्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है, जन्म तक ध्रून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग हर कोशी का पूर्णता में कारी करता है जिसके लिए इश्वर ने इसी कारी करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खरावी और विकृती को एश्व के नाम पर मना करता हूँ आमिन मेरा संपूर्ण मानो शरीर रचना विज्ञान, चया पचय और शरीर क्रिया विज्ञान, मसी इश्व में परिपूर्ण है, महीमा, आलिलुया, आमिन पिता इश्वर मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है कि मैं जानता हूँ शालोम